नमस्ते बच्चों, आज हम निन्यानवे तक हासिल के साथ जोड़ करना सीखेंगे आईए इस प्रशन से शुरू करते हैं आपके पास 65 खूल थे और आपके दोस्तों ने आपको 27 और खूल दिये आपके पास कुल कितने फूल है? क्यूंकि हमें यहां कुल फूलों की संख्या का पता लगाना है हम जोड का इस्तिमाल कर इसका उत्तर ढोन सकते हैं इस जोड को हम इस तरह से लिख लेते हैं और चित्र में ये जोड कुछ इस तरह नजर आएगा यहां खुले फूल एकाई दर्शाते हैं और दस-दस खूलों के गुच्छे दहाई की संख्या को दर्शाते हैं पहले एकाई के भाग में संख्याओं को जोड़ें आईए गिनते हैं कितने खुले फूल हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, चै, साथ, आट, नौ, दस, ज्यारा और बारा कुल बारा खुले फूल हैं हम बारा को एकाई वाले भाग में तो नहीं लिख सकते लेकिन हम इन बारा पूलों को एक दस फोलों का गुच्छा और दो खुले फोल के रूप में लिख सकते हैं मतलब बारा के दहाई वाले हिस्से एक को हम यहां दहाई वाले हिस्से के ऊपर हासिल के रूप में इस तरह लिख सकते हैं और एकाई वाले भाग दो को यहां एकाई वाले हिस्से के नीचे इस तरह लिख लेंगे। अब दहाई भाग में संख्याओं को जोडते हैं। अब हमारे पास कुल एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ और ये हासल का एक गुच्छा जोड नौ, दस, दस खूलों के गुच्छे हैं। मतलब छे में दो जोड और एक हासल का एक जोड हो गए कुल नौ दहाई। इसे हम यहां दहाई वाले हिस्से के नीचे इस तरह लिखेंगे। हमारे पास कुल बानवे फूल हैं। आईए एक और प्रश्न हल करें। मेरे पास 45 लकडिया हैं और आपके पास 16 लकडिया हैं। हमारे पास कुल कितनी लकडिया है? एक बार फिर हमें कुल लकडियों की संख्या का पता लगाना है. इसलिए हम यहां जोड का उप्योग करेंगे. इसे हम जोड के रूप में इस तरह लिखेंगे. हम एकाई वाले भाग में लिखी संख्याओं को जोडेंगे. पांच में छे जोड हो गए ग्यारा. लेकिन ग्यारा को हम एकाई वाले भाग में नहीं लिख सकते. इसलिए हम ग्यारा के दहाई वाले हिस्से को इस तरह हासिल के रूप में दहाई वाले भाग के उपर लिखेंगे. और 11 के एकाई वाले भाग एक को हम यहाँ एकाई वाले भाग के नीचे इस तरह से लिखेंगे अब बस हम दहाई वाली संख्या में लिखी संख्याओं को जोड़ेंगे 4 और 1 हो गए 5 और ये हासिल का 1 जोड़ हो गए 6 इसे हम दहाई वाले भाग के नीचे इस तरह लिखेंगे हमारे पास कुल 61 लकडिया है बच्चों अब आप की बारी है इस प्रश्ने का हल ढूंडे और अपने दोस्तों और परिवार के साथ अपना उत्तर साजा करें हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा जल्द ही आपसे फिर मिलेंगे